Hello viewers, welcome back to my YouTube channel Lalita's English classes. आज हम रोज़ बोले जाने वाले कुछ और वाक्य देखेंगे, क्योंकि अंग्रेजी अगर हमें बोलनी है तो उसके लिए हमें डेली रूटीन के सेंटेंसेस के बारे में मालूम होना ही चाहिए। तो पहले भी हम कुछ वीडियो देख चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे हो तो आप उनको भी देख सकते हैं। तो आइए बिना देर किए आज का सेशन शुरू करते हैं। Let's get started.
The first sentence of this video is cycle में हवा भर लो। Inflate your bicycle. Inflate your bicycle. Next sentence, दूसरों की बुराई मत करो। Don't speak ill of others. Don't speak ill of others. Next sentence, बाल्टी पानी से भरी है। The bucket is filled with water. The bucket is filled with water. बाल्टी को बकेट बोलते हैं इंग्लिश में। नेक्स्ट सेंटेंस, क्या तुम्हें मुझसे कोई काम है? ये सेंटेंस भी हम बोलते हैं किसी को भी कि क्या तुम्हें मुझसे कोई काम है। Do you have any business with me? Do you have any business with me? Next sentence, उसने पढ़ाई क्यों छोड़ दी? Why did he drop his study? Why did he drop his study? Next sentence, आप बिल्कुल चिंता न करें। बहुत बार हम इस वाक्य का उपयोग करते हैं अपने डेली रूटीन में। किसी को भी हम कहते हैं कि आप बिल्कुल चिंता ना करें, तो इंग्लिश में हम कहेंगे you don't worry at all. You don't worry at all. अगला वाक्य है, कहना आसान है लेकिन करना मुश्किल है। It's easier said than done. It's easier said than done. Next sentence, यह तो रोज़ की बात है। कोई भी बात अगर कोई झगड़ा रोज़ ही करता है या ऐसा कुछ काम रोज़ ही जो होता रहता है तो आप कहेंगे कि यह तो रोज़ की बात है। It is everyday occurrence. It is everyday occurrence. थोड़ा बोलने का ध्यान रखें, जो लास्ट वर्ड आया है उसको अकरेंस पढ़ेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस, मुझे धूल से एलर्जी है। आपको जिस भी वस्तु से एलर्जी हो, जिस भी चीज़ से एलर्जी हो, तो आप उसको धूल के स्थान पर रख देंगे और पूरा सेंटेंस बोलेंगे। I am allergic to dust. I am allergic to dust. मेरा फ़ोन खो गया है। This is the last sentence of this video. मेरा फ़ोन खो गया है। I have lost my phone. I have lost my phone. अब फ़ोन के स्थान पर आपका जो भी सामान खोआ है आप उसका नाम लिख देंगे। जैसे हम कहें कि मेरी चाबी खो गई है, I have lost my key. तो आज हमने ये कुछ सेंटेंस देखे जो डेली रूटीन में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो आप इसकी प्रैक्टिस करते रहें और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much.